नमस्ते भारत, नमस्ते किसान। मैं गणेश किसान फिर से आप लोगों के बीच में किसान कार्यशाला प्लेटफॉर्म पर। केले के पौधे गर्मी में अगर लगाने हैं तो उसके लिए क्या सावधानियाँ लेनी चाहिए, मतलब क्या-क्या <clears throat> प्री प्रोटेक्शन लेना चाहिए। जैसे अभी सुबह के सवा छः बज गए हैं, कुछ विजिट के लिए आया हुआ था, घर गांव में था, किसानों के फ़ोन आए हुए थे, कुछ दिखाने का प्रयास कर रहा हूँ। ये लाइन से लाइन सात फीट और पौधे से पौधे की दूरी पाँच फीट पौधा लगाया हुआ है, डबल लेटरल। दूसरी बात कि ये दिशा है पूर्व, सूरज निकल रहे हैं, और ये है पश्चिम। तो पौधे से डेढ़ फीट दूरी पर यहाँ सनहेम लगा दिया है ताकि पौधे को दोपहर की गर्म लू ना लगे। यही प्रोटेक्शन हर किसान को बताने का प्रयास हम लोग कर रहे हैं ताकि गर्मी में पौधा जले नहीं। मैं जलने की भाषा इसलिए प्रयोग कर रहा हूँ क्योंकि पिछले पाँच दिनों में जलगांव क्षेत्र में रावेर में सावदा से बिलोंग करता हूँ, कुंभारखेड़ा से, तो 45 से छियालीस डिग्री का टेम्परेचर यहाँ पे कई जगह पे देखा गया है। और कई सारे प्लॉट, जैसे बाजू में ही मैं आपको बताऊँ, ये वाला प्लॉट अभी शूट किया मैंने, तो ये प्लॉट जल के ख़त्म हो गया है। लेकिन यहाँ पर ये टिश्यू कल्चर प्लांट लगा हुआ है मेरा सी के जी नाइन। तो इसमें देखिए कि सण अगर लगा हुआ है ना तो पौधा अच्छे से चलेगा, सवेरे की रोशनी मिल जाए, शाम के गर्म लू ना लगे। और ये थीम अच्छी है, लेकिन इसमें वाटर मैनेजमेंट का रोल काफ़ी मायने रखेगा। यहाँ पे थोड़ा सा पानी ज़्यादा हो गया है तो पानी कम देना है, लेकिन गर्मी बहुत ज़्यादा है इसलिए पानी ज़्यादा दे रहे हैं। तो यही मैं बताने का प्रयास कर रहा हूँ कि पौधे से डेढ़ फीट दूरी पर सन हेम, इसे बोरू भी कहते हैं और ताक कहते हैं कई जगह पे। ये हरियाली वाली खाद फसल है, मतलब कुछ समय बाद ये बड़ी होगी, पौधा भी उसके साथ बड़ा होगा, तो धीरे-धीरे इसको कट करेंगे, यहीं पे बिछाएंगे, तो यहाँ पे ये कचरा मल्चिंग का भी काम करेगा। और ये बेड के ऊपर जो कचरा आया हुआ है इसके ऊपर पूरा कचरा मल्चिंग रहेगा और ये नाली हमारे चलने के लिए रहेगी। तो ये कंसेप्ट भी काफ़ी अच्छा है। एग्रोनॉमिस्ट जो बड़े-बड़े एग्रोनॉमिस्ट हैं, वो जो केले को जिए हैं पिए हैं, उन्होंने ये ग्राफ को सजेस्ट किया हुआ है। कुछ हमारे फीडबैक और रिज़ल्ट अच्छे हैं, इसलिए दिखाने का प्रयास कर रहा हूँ। मैं गणेश किसान आप लोगों के साथ में, आप लोगों के बीच में। केले के लेकर कोई भी समस्या या परेशानी आती है तो आप किसान कार्यशाला के ऊपर आकर उस समस्या का समाधान पा सकते हो। मेरा नंबर नीचे दिया हुआ है, वो नंबर पे आप बात कर सकते हो। Thank you. या फिर बयानवे चौरासी उनासी पंद्रह सदुसठ, ये मेरा नंबर है, इसके ऊपर भी आप कॉल कर सकते हो। जो भी समस्याएं हैं, समस्याओं के लिए आप कभी भी मेरे साथ बात कर सकते हो। Thank you Bharat. नमस्ते किसान। ये पूरा प्लॉट मैं दिखाने का प्रयास कर रहा हूँ। <laughs> ज़बरदस्त सेटिंग हुई है। C K G nine plant. Okay, thank you Bharat.